हेलो दोस्तों, आज मैं आपके डिमांड पे इसे बनाकर लाई हूँ। ये देखिए कुछ इस तरह से बना हुआ है आपके डिमांड के अनुसार। इसका डिज़ाइन कुछ इस तरह का है। इसे अगर आप लाइट कलर में बनाएँगी तो काफ़ी अच्छा लगेगा, जैसे कि हम ये लाइट कलर में बनाए हुए हैं। ये जिस तरह से लाइट कलर में बना हुआ है, ठीक उसी तरह से आप कलर यहाँ चेंज कर लेंगी तो और भी काफ़ी खूबसूरत लगेगा ये देखने में। तो देखिए यहाँ पे इसका डिज़ाइन ये है, इस तरह का डिज़ाइन है। ये एक यहाँ पे डाला गया है, दूसरा यहाँ पे है, तीसरा यहाँ पे है। इसके बाद इस पे इस डिज़ाइन को यहाँ पे डाले हुए हैं, जैसा कि आप हमें वीडियो यानी पिक्चर भेजी थी उस पिक्चर के अनुसार ही हम इसे यहाँ पे बना के कंप्लीट किए हुए हैं। तो अगर आप इस तरह का और भी देखना चाहती हैं तो ये भी हम अपने चैनल पे डाले हुए हैं। देखिए ये इस तरह का बना हुआ, ये भी हम अपने चैनल पे डाले हुए हैं। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। तो आइए देखते हैं कैसे बनता है। इसे शुरू करने के लिए सबसे पहले हम 25 फंदा सिलाई पे डाल लेंगे। सिलाई 9 नंबर का हम लिए हुए हैं और ऊन हमारा यहाँ पे थ्री प्लाई का है। तो देखिए 25 फंदा हम ले लेंगे, तीन, चौबीस और ये एक रहा पच्चीस। पच्चीस फंदा लेने के बाद में अब हम इसे चाहे तो आप सीधा तरफ से अगर बुन रही हैं और सीधा सीधा तो दोनों तरफ से सिर्फ सिर्फ सीधा सीधा बुनती चली जाएं, और अगर आप इसमें उल्टा तरफ से बुन रही हैं तो सिर्फ दोनों तरफ से उल्टा उल्टा ही बुनती चली जाएं। तो हम इस पर सीधा तरफ से बुनेंगे, दोनों तरफ से हमें सीधा ही बुनना है, उल्टा कहीं भी हमें नहीं बुनना है। देखिए सीधा हम सबसे पहले दो लाइन सीधा बुन लेंगे। सबसे पहले तो इस लाइन को हम सीधा बुन लेंगे, इसके बाद दूसरा लाइन भी हम सीधा बुनेंगे तो हमारा एक उल्टा का धारी सीधा तरफ से चलाएगा। देखिए ये एक लाइन, पहला लाइन यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब हम दूसरा लाइन जब पहुँचेंगे तो हमें इस तरफ़ से भी, जो कि लग रहा है देखने में यहाँ उल्टा है, लेकिन इस तरफ़ हालाँकि ये उल्टा ही है, तो इस तरफ़ से भी हमें सीधा ही बुनना है, क्योंकि इस इस मोजे में जो डिज़ाइन है वो दोनों तरफ़ से उल्टा उल्टा ही बुना हुआ है, या तो दोनों तरफ़ से सीधा सीधा ही बुना हुआ है। देखिए हम दूसरा लाइन भी सीधा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे, फिर हम ऊन को जोड़ लेंगे। जो दूसरा कलर आप इसमें डालना चाहती हैं उसे हम यहाँ पे जोड़ लेंगे। बहुत ही आसान है ये डिज़ाइन बनाना, सिर्फ थोड़ा सा अगर आप अच्छी ढंग से समझ जाएँगी तो ये डिज़ाइन बनाना बहुत ही आसान है। तो देखिए ये दूसरा लाइन भी यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब हम तीसरा लाइन जो बनाएँगे तो उनको हम जोड़ देंगे सीधा तरफ से ही। हम जब हम सीधा सीधा बुन रहे हैं तो सीधा तरफ जब हमारा आएगा उस वक्त ही हम उनको जोड़ेंगे। तो यहाँ पे हम ऊन इस कलर का लगा रहे हैं। यहाँ पे देखिए गांठ लगा दिए हैं। किसी भी तरीके से आप जोड़ सकती हैं, जोड़ने का काफ़ी तरीका होता है। अब इसे भी हम सीधा सीधा ही बुनेंगे। देखिए इसे सीधा सीधा, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना है कि यहाँ पे आपका डिज़ाइन यहाँ से शुरू होता चला जाएगा। तो सबसे पहले हम बुनेंगे चार लाइन, डिज़ाइन यहाँ से शुरू हो रहा है आपका, तो चार लाइन में चार फंदा बुनेंगे, दो तीन चार। शुरू में आप चार फंदा भी रख सकती हैं, चाहे तो तीन फंदा भी रख सकती हैं। अब दो फंदा फिर हम बुनेंगे दूसरे कलर से, एक दो, फिर से हम दो फंदा दूसरे कलर से, यानी दो दो फंदा हम दोनों कलर से बुनते हुए इस लाइन को कंप्लीट कर लेंगे। सिर्फ हमें ध्यान देना है कि चार फंदा हमें शुरू में जिससे आप फंदे को डाली हैं सिलाई पे, उससे आप बुने। दो फंदा एक कलर से बुनेंगे, फिर दो फंदा दूसरे कलर से बुनेंगे। इस चीज़ को ध्यान रखते हुए पूरी सिलाई हम यहाँ पे कंप्लीट कर लेंगे। अब हमारा यहाँ एक बच रहा है तो हम एक भी इसमें बुन लेंगे लास्ट में, यानी कि ब्लू कलर से हम तीन फंदा बुन लिया यहाँ पे। अब इसे देखिए पलट लेंगे। पलटने के बाद देखिए इसे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें उल्टा ही बुनना है यहाँ पे, सीधा तरफ से ही बुनना है। पहला फंदा उतारेंगे, दूसरा फंदा भी हम सीधा बुनेंगे, सीधा बुने, तीसरा फंदा भी हम सीधा बुनेंगे। अब फंदे को हम अपनी ओर ले आएंगे और ये जो फंदा है इसे हम नीचे की ओर ले जाएंगे और दो फंदा सीधा बुन लेंगे, एक और ये रहा एक। देखिए यहाँ पे ये दो बुन लिए। अब इस फंदे को हम अपनी ओर ले आएंगे और ब्लू कलर का जो फंदा है इसे हम नीचे की ओर ले आएंगे और दो फंदा सीधा बुनेंगे, एक और ये रहा एक। फिर से फंदा को हम अपनी ओर ले आएंगे और ये फंदा जो है इसे हम नीचे की ओर ले जाएंगे और एक एक, दो सीधा बुन लिए। फंदे को अपनी ओर करेंगे, फंदे को दूसरा कलर का जो फंदा है उसे नीचे की ओर ले जाएंगे और दो फंदा सीधा बुन लेंगे। इस फंदे को अपनी ओर करेंगे, फिर से ये फंदा हम नीचे की ओर ले जाएंगे और दो फंदा इससे बुन लेंगे। बस इसी तरह हमें इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। अब ये चार जो लास्ट का फंदा है इसे हम एक कलर से ही बुन लेंगे। देखिए एक कलर से आ गया। अब हम पलटेंगे, सीधा तरफ देखिए किस तरह से देखने में लग रहा है, ये सीधा तरफ आ गया। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे एक लाइन पूरा हमें ब्लू कलर से देना है। तो पहला फंदा उतार लेंगे और बुनते चले जाएंगे सीधा, पूरे जितना भी फंदा है सबों को हम सीधा बुन लेंगे। पच्चीस फंदा है, पच्चीस को हम सीधा बुनेंगे। देखिए जितना भी है इसमें जो दूसरा कलर का भी फंदा नज़र आ रहा है उसे भी हम इसी कलर से बुन रहे हैं। लास्ट का ये तीसरा फंदा ये हो गया। देखिए आपका डिजाइन कुछ इस तरह देखने में लगेगा। फिर से हम इसे पलटेंगे। पलटने के बाद पहला फंदा उतार लेंगे और पूरा लाइन सीधा बुन लेंगे, यानी कि इस लाइन को हम पूरा सीधा बुन लेंगे। तो एक धारी और आ जाएगा आपको इस कलर से।
देखिए पूरा इस लाइन से यहाँ पे बुनकर हम कंप्लीट किए। अब इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद देखिए किस तरह से डिज़ाइन आया सामने। ये बीच का जो डिज़ाइन आप भेजी हैं वो डिज़ाइन यहाँ पे उतर गया और ये एक लाइन आ गया। अब आगे हमें फिर से इसी चीज़ को, ये जो यहाँ पर आया है तीन चार बार, पाँच बार, एक दो तीन चार पाँच, ये पाँचों को फिर आगे हमें बुनते चले जाना है। तो देखिए हम कैसे बुनेंगे। पहला फंदा उतार लेंगे, दूसरा, तीसरा, चौथा, चार फंदा हम इस कलर से बुने। अब फिर से दो फंदा हम इस कलर से बुनेंगे, एक दो, फिर से दो फंदा ये ये कलर से बुनेंगे, फिर से दो फंदा दूसरे कलर से। तो इस तरह से बुनते हुए हम इस लाइन को भी कंप्लीट करेंगे। और जिस तरीके से हम अभी यहाँ पे बतलाएं किस तरीके से बनाया हुआ है, उसी तरीके से बनाते हुए हम आगे कुछ लाइन इसे कंप्लीट कर लेंगे। यानी कि अगर आप गिनेंगी तो ये एक हो गया धारी, ये दो हो गया, ये तीन हो गया, अगला जो आएगा चार हो जाएगा। तो इस तरह से करते हुए हम सोलह धारी या पंद्रह लाइन बनाकर, यानी अगर आप लाइन से गिनेंगे, सिलाई से गिनेंगे तो तीस सिलाई हो जाएगा आपका बनाकर कंप्लीट करेंगे। चलिए सबसे पहले हम ये जो धारी है ये दो छोड़कर, फंदे को यहाँ पे सिलाई पे डाले हुए हैं इसे छोड़कर ये जो धारी है ये धारी हम गिनेंगे, फिर ये धारी को गिनेंगे। आप बॉर्डर से यहाँ से गिन ले, एक दो तीन इस तरह से गिन ले और पंद्रह धारी बनाकर कंप्लीट कर लें। तो इस तरह से देखिए इसे हम इतना दूर तक तैयार कर लिए, बिल्कुल फंदों को बिना बढ़ाए हुए, बिना घटाए हुए, जितना फंदा लिए थे उतना ही फंदा लिए। मात्र हम एक फंदा यहाँ बढ़ाए हुए हैं, साइड में एक फंदा बढ़ाए हुए थे, लेकिन उसे भी हम यहाँ पे दो बनाना था हमें, दो इस तरह का यहाँ पे किनारे पे, लेकिन उसे भी हम प्लेन बुन दिए हैं। तो आपको जितना फंदा है उतना ही आप फंदा रखिए, पच्चीस फंदा पच्चीस फंदा से बनाइए। एक फंदा अगर आप बढ़ाती हैं या घटाती हैं तो घटाना तो नहीं चाहिए, अगर बढ़ा लेती हैं एक फंदा आप साइड में तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, वो सिलाई में चला जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हम ये आप देखिए ये हम किस कितना पीस में बनाए हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अब ये चीज़ आप आठ बना लें, ये चीज़ एक अगर आप गिनती में देख रही हैं तो ये चीज़ आठ हम यहाँ पे बनाए हुए हैं। आठ बना लेने के बाद में अब हम चलिए इस पे बनाना शुरू करते हैं इसका बीच का फूल। तो देखिए उसे बनाने के लिए हम क्या करेंगे, पहला फंदा उतार लेंगे और दूसरा फंदा हम इस कलर से बुनेंगे, जो अलग दूसरा कलर है उससे बुनेंगे। दूसरा, तीसरा, यानी छः फंदा बुनना है। दो तीन चार पाँच छः। अब बाकी फंदों को हम ये ब्लू कलर से बुन लेंगे। यहाँ थोड़ा सा ढीला रखें, ज़्यादा टाइट नहीं करें और ज़्यादा ढीला भी नहीं रखें। बाकी फंदों को हम इस कलर से बुन लेते हैं।
छः फंदा हम दूसरे कलर से बुने हुए हैं। अब पलट लेंगे, पलटने के बाद फिर हम यहाँ पे देखिए यहाँ से पूरा इसे बुन लेंगे इसी कलर से जहाँ तक हम बुने हुए हैं छः फंदों को छोड़कर बाकी फंदों को बुन लेंगे पूरा।
निंजा को बैन मिलेगा अभी। एक और रिक्वेस्ट कर।
देखिए ये यहाँ तक बुन लिए, फंदे को अपनी ओर कर लेंगे हम, ये उल्टा तरफ है, और ये फंदा को हम नीचे कर लेंगे और बाकी यहाँ पे छः फंदा बुन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये रहा छः। अब पलट लेंगे। पलटने के बाद फंदा नीचे कर लिए। नीचे करने के बाद देखिए हम दो फंदा, पहला फंदा तो उतार लेंगे यहाँ जो हम दूसरे कलर से बुन रहे हैं वो पहला फंदा को हम उतार लेंगे और ये दूसरा फंदा हम बुन लेंगे। अब देखिए अब हमें क्या करना है, अब फिर से हमें यहाँ पे ये कलर लाते हुए पूरा एक लाइन बुनकर तैयार करना है। पूरा एक लाइन बनाकर हम इस कलर से तैयार कर लेंगे। तो इसे हम यहाँ से यहाँ तक बुनेंगे, फिर पलट कर आएंगे और यहाँ से यहाँ तक ब्लू कलर तक ही बुन लेंगे। तो देखिए इसे हम यहाँ तक बुनकर ले आए। अब इसे फिर से पलट लेंगे और ये जो फंदा बच रहा है इधर तीन तीन फंदा हो गया, इसे हम नहीं बुनेंगे। अब फिर से देखिए ये फिर से हम यहाँ पे दो फंदा, पहला फंदा उतारेंगे और ये दूसरा फंदा को हम इससे बुन लेंगे। बुन लिए। अब अगला जो फंदा है छः फंदा, वो हम इस कलर से बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब बाकी फंदों को हम इस कलर से बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। यानी कि हमारा यहाँ पे शुरू में एक फंदा कम हुआ यहाँ, यानी कि बुने नहीं हम पलट कर, फिर उसके बाद दो फंदा छोड़ दिए, फिर ये दो फंदा छोड़ दिए। अब फिर इस बार हम जब आएंगे वापस तो ये दो फंदों को छोड़ देंगे और इन फंदों को हम बुन लेंगे। तो एक लाइन हम इस तरह से इस कलर से बुने, दूसरे लाइन हम पूरा ब्लू कलर से बुन लिए, अब तीसरा लाइन इससे बुन रहे हैं। अब जो चौथा लाइन आएगा उसे हम दो छोड़कर बाकी बात पूरा ब्लू से बुन लेंगे। देखिए यहाँ पे हम लगातार आप लोगों को बतला रहे हैं।
क्योंकि एक फूल आप समझ लीजिएगा तो एक पाँव का, एक पाँव में इसी फूल को तीन बार डाला गया है। एक फूल अगर आप समझ लेंगी तो दोनों फूल बनाना आपके लिए आसान हो जाएगा।
हाँ
जितना हम ब्लू कलर से बुने थे उतना हम ब्लू कलर से बुन लिए। अब फंदे को इस तरफ कर लेंगे और ये फंदा को हम नीचे करेंगे क्योंकि अब इस फंदे से हमें बुनना है।
वो पीछे से बंदा
और ये हम छः फंदा बुन लेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः। पलट लेंगे इसे। पलट लेने के बाद फंदे को नीचे की ओर करेंगे, पहला फंदा उतार लेंगे। इस चीज़ का ध्यान रखें, पहला फंदा उतार लें। यहाँ पे डिजाइन बनाते इसमें पहला फंदा उतारना बहुत ज़रूरी है। ये दो फंदा, पहला उतार लिए, एक फंदा बुन लिए। अब बाकी फंदों को हम ब्लू कलर से बुनेंगे।
यूज़ कर रहा था।
ये चार जो बच गया इसे हम ब्लू कलर से बुन लेंगे और इसे ही नहीं पूरे लाइन को हम ब्लू कलर से बुनकर कंप्लीट करेंगे। ध्यान रहे कि फंदा पीछे की तरफ, इस तरफ जो है ये थोड़ा सा ढीला छोड़े, वरना टाइट हो जाएगा काफ़ी।
अच्छा शॉटगन अब अब सैचल करने का बट होगा नहीं ना यार।
तो देखिए ये हो गया। फिर से पलट लिए हम। पलटने के बाद फिर से सीधा एक लाइन जहाँ तक ब्लू है वहाँ तक हम ब्लू बुन लेते हैं।
बेटा भाग लो वापस। पता है वापस भाग लो। या मिड से बंदा।
देखिए तो इसे बुन कर हम यहाँ तक कंप्लीट कर लेते हैं। ये हो गया। अब पलट लेंगे, फंदे को नीचे की ओर ले जाएंगे। पलटने के बाद अब फिर से हम पहला फंदा उतार लेंगे, जैसा कि हम बतलाएं पहला फंदा उतार लेंगे, दो दो फंदा हम छोड़ते चले जा रहे हैं। तो पहला फंदा उतारेंगे, दूसरा फंदा बुनेंगे, ये दो फंदा भी हम बुनने के बाद छोड़ देंगे। अब देखिए अब हमें फिर इस कलर से बुनना है। ये दो बार आया आपको, एक दो, दो बार आ चुका है, तीसरा फिर लाना है, इस कलर से बुनना है छः फंदा, दो तीन चार पाँच छः फंदा।
नहीं मरा
अब बाकी फंदों को हम इस कलर से बुनेंगे। ये हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और एक ग्यारह। देखिए हम जितना फंदा दो दो छोड़ते चले जा रहे हैं, प्रत्येक ये दोनों कलर से दो दो फंदा हम छोड़ते चले जा रहे हैं, तभी हमारा डिजाइन यहाँ पे बन पाएगा।
टीम लेके बैठा हुआ है।
अब इस बार फिर जब हम आएंगे तो फिर यहाँ तक बुनेंगे और दो फंदों को छोड़ देंगे।
पीछे से वाइपर नहीं है। भाई पीछे से
देखिए इस तरीके से यहाँ तक हम इसे बुन लेते हैं। बुन लिए, फंदे को अपनी ओर कर लेंगे, ये फंदा नीचे की ओर ले जाएँगे और छः फंदा बुन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः पलट लेंगे, फंदे को नीचे की ओर ले जाएँगे, पहला फंदा उतार लेंगे, पहला फंदा उतार लेंगे, दूसरा फंदा बुन लेंगे और फिर से अब हम ब्लू कलर से सारे फंदों को बुन देंगे। तो देखिए ये आपका एक, दो, तीन, तीन यहाँ पे फूल बना। तो इसी तरह बनाते हुए हम लास्ट तक बनाकर यहाँ तक कंप्लीट कर लेंगे। मेरे ख्याल से आप समझ गई होंगी, अब यहाँ पे गड़बड़ नहीं होना चाहिए, समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम इसे लास्ट तक बनाकर, यानी कि फिर दो छूटेगा, यहाँ दो ब्लू कलर छूट जाएगा, फिर दो ये कलर छूट जाएगा, ये जो डाले हुए हैं, फिर दो ब्लू कलर, इस तरह से करते हुए हम लास्ट तक बुनकर ले आते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम इस तरह से इतना दूर तक बनाए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक छः, छठा भी हम एक लाइन सिर्फ बुने हुए हैं। अभी इसे हमें यहाँ पे पाँच, लास्ट में पाँच फंदा बचा, तो पानों, पाँचों को हम बुन चुके हैं। अब देखिए इसे हम क्या करेंगे, पहला फंदा उतार लेते हैं और चार फंदा बुन ले, पाँच जो बचा हुआ है फंदा बुन लेंगे। चार फंदा बचा हमारा यहाँ पे, इसे हम बुन लिए। अब फंदे को नीचे की ओर करेंगे और पलट लेंगे। पलटने के बाद देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पे ये कलर से सबसे पहले तो एक फंदा इस तरह उतार लिए और दूसरा हम यहाँ इस ढंग से डाल लिए। अब ये तीन फंदों को हम बुन लेंगे, एक, दो, तीन। देखिए यहाँ पे अब ये हो गया आपको एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः लाइन इस तरह से आपको ये दिख रहा है, तिरछा तिरछा छः लाइन हो गया। अब एक लाइन हमें क्या करना है, सबसे पहले तो हम इसे जो बुने हैं तीन, ये तीन को हमें एक बार और बुन लेना है। इस तरह से पहला फंदा उतार लेंगे, दूसरा फंदा बुन लेंगे, तीसरा फंदा भी बुन लेंगे। चलिए साथ में बुन लेते हैं। हमें एक लाइन पूरा सबों को बुनना है यहाँ पे, तो बुनते चले जाते हैं टोटल जितना भी हम दो दो करके छोड़े हुए थे सबों को बुनते चले जाते हैं।
उसे देखो।
एक सेकेंड, उल्टा यहाँ पे आ जाएगा, उल्टा नहीं आना चाहिए ये ये जो यहाँ पे देख रहे हैं, ये उल्टा नहीं आना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ थोड़ा सा हम अपना बुनावट चेंज कर देते हैं, ताकि ये उल्टा धारी ना दिखे। अगर उल्टा देखने में लगेगा अच्छा नहीं लगेगा। तो चलिए हम इसे खोलते हैं, ये दो लाइन, ठीक है, और इसे वापस हम फिर से ले जाते हैं, बुन लेते हैं इसे वापस। तीन बुने जो, उसके बाद हम इसे वापस बुनेंगे। एक फंदा उतार लिए और ये एक फंदा बुने, दूसरा फंदा बुन लिए। अब देखिए, अगर हम सीधा बुनेंगे, अगर हम इस तरफ से सीधा बुनते हैं, इस तरीके से सीधा बुनते हैं, तो आपका ये ये जो देख रहे हैं आप यहाँ पे उल्टा में जो ये चीज़ आता है, ये चीज़ यहाँ पे आ जाएगा, तो अच्छा नहीं लगेगा देखने में। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसे पूरा उल्टा बुन लेंगे। देखिए इस ढंग से पहला फंदा उतार लेंगे और ये पूरा उल्टा बुना जाएगा। अब यहाँ पे थोड़ा आपका चेंज हो जाएगा, अगर चेंज नहीं कीजिएगा तो फिर दूसरे तरफ का फूल बनने में दिक्कत होगा। धागे को थोड़ा टाइट हम कर दिए, देखिए पूरा उल्टा बुन लेंगे एक लाइन। तो ज़रूरत के अनुसार हमें यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा आपको। अब इस बार हम जितना फंदा है सबों को बुन लेंगे, लास्ट तक बुनते चले जाएंगे। ये लास्ट का फंदा भी बुन लेंगे। अब देखिए अब हमें क्या करना है। अब इस तरह से हम सीधा बुने, उधर उस तरफ से उस तरह तरीके से बुने, तो अब हमें पूरा उल्टा इस ढंग से बुनना है। इस ढंग से हम बुनेंगे, तब ये लाइनिंग जो है वो लाइनिंग आपका आएगा। देखिए ये लाइनिंग जो देख रहे हैं आप, ये तभी आएगा। ये लास्ट तक बुन लेते हैं, ये हो गया लास्ट तक कंप्लीट। अब देखिए अब जो चीज़ हम यहाँ पे बुने, ये ये डिज़ाइन जो हम डाले, उसी डिज़ाइन को अब हमें इस तरफ डालना है। यहाँ एक आएगा, यहाँ आएगा, यहाँ आएगा, इस तरह से डालना है। तो उसे डालने के लिए हम क्या करेंगे, अगर हम इसे इस तरफ़ से डालते हैं तो फिर वही बात हो जाएगा। तो हम पहले बुन के इसे देख लेते हैं उल्टा। तीन लाइन, यहाँ पे हम उल्टा तीन लाइन, तीन फंदा उल्टा बुन लिए। अब देखिए अब हमें क्या करना था? नहीं, तीन उल्टा नहीं बुनना है, हमें इस कलर से लाना है, इस कलर को लाना है। यहाँ पर पाँच पाँच में हम लास्ट किए थे तो पाँच हमें इस कलर से लाना है। देखिए इस तरीके से हम ले लेंगे और इस कलर से पाँच बुनेंगे फंदा, एक, दो, तीन, चार, पाँच। देखिए बुनावट देखिए कैसा चेंज हो गया है किस तरह से। हम उल्टा तरफ़ से बुनने लगे हैं अब। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। अब इस तरफ़ से जब हम आए तो फिर हम फंदे को अपनी ओर और उल्टा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। देखिए पाँच हो गया,
स्विट्जरलैंड
यहाँ पे पाँच हो गया। अब जो हम बुनेंगे ये ब्लू बुनेंगे हम, ब्लू कलर से दो और बुन लेंगे, यानी सात फंदा बुनेंगे। देखिए एक,
अभी हेलमेट नहीं लेके
दो, तीन, चार, पाँच, दो और ले लेंगे हम, छः, सात।
पीछे से पीछे से।
जैसे हम दो छोड़ते चले गए थे उसी तरह हम अब इस बार दो दो लेते चले जाएँगे। अब देखिए अब हमें फिर से पहला फंदा उतार लेंगे। उतारने के बाद बाकी फंदों को हम बुन लेंगे। देखिए अब हमें क्या करना है, अब हमें ये तीन फंदा ब्लू कलर से बुनेंगे, तीन फंदे को, और इसके बाद तीन, दो, पाँच और एक छः, छः फंदा हम इस कलर से लगाएँगे। तीन फंदा हम ब्लू कलर से बुन लेते हैं। ये आ गया, ये आ गया, तीन फंदा।
भाई हवा में मार रहा है।
देखिए अब यहाँ पे हम पहला फंदा उतार लेंगे और दो, तीन, तीन बुन लिए। अब देखिए अब इस फंदे को हम लगाएँगे यहाँ पे और एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः छः फंदों से हम बुन रहे थे। फिर से इसे हम अपनी ओर पलटेंगे और ये छः फंदा बुन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। देखिए ये आ रहा है आपको, एक यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ आया। अब हमें क्या करना है, पलट लेंगे। पलटने के बाद ब्लू कलर का जो है ऊन, इससे हम इसे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, चार फंदा बुन लेंगे। पाँच, छः, छः फंदा बुनेंगे। पाँच, छः, दो फंदा और ले लेंगे। सात, आठ, पलट लेंगे। पलटने के बाद अब फिर से हम सारे फंदों को बुन लेंगे यहाँ पे ब्लू कलर से। पहला फंदा उतार लेंगे, ये उतार लेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस और ये रहा ग्यारह। देखिए इस तरह से आपका ये बिनावट चला आएगा। ये यहाँ पे यहाँ आ गया, यहाँ आ गया। अब हम यहाँ कहाँ तक बुनेंगे, इसे यहाँ से बुने हैं हम, तो यहाँ पे हम छोड़ेंगे आपको ये दो फंदा लेकर चार फंदा और इतना दूर बुनेंगे। ठीक है, ये जो छोड़े हम इससे दो फंदा ले लेंगे और इस तरफ से चार फंदा लेंगे दूसरे कलर से, यानी अभी ब्लू कलर से कितना बुनेंगे, सात, सात फंदा बुनेंगे। तो देखिए इसे हम पहला फंदा उतार लेंगे, दूसरा फंदा, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। अब छः फंदा हम इस कलर से बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। अब पलट लेंगे। पलटने के बाद फंदे को अपनी ओर ले आएंगे हम और इसे भी बुन लेंगे। देखिए यहाँ पे अगर हम फंदा उतारते हैं, हाँ उतारना ठीक रहेगा, उतार लेते हैं, ये तब आपका इस तरीके से आ जाएगा। बुन लेना चाहिए हमें फंदा यहाँ पे, नहीं तो ये जो धारी आ रहा है ये धारी नज़र नहीं आएगा। तो छः फंदों को दो फंदा हम बुने, तीन, चार, पाँच, छः फंदा बुन लिए हम।
अब देखिए छः फंदा बुनने के बाद ये जो कलर आपका दिख रहा है, यहाँ पे देखिए ये कलर से फिर हम ब्लू को लास्ट तक ले जाएँगे। ब्लू कलर से भी हम बुनना है हमें, नहीं तो उस तरफ़ सिकुड़न आ जाएगा। इसलिए इस फंदे को हम अपनी ओर करेंगे और यहाँ का फंदा उतार लेंगे हम, क्योंकि यहाँ पे पहले भी हम बुन चुके हैं। तीन, चार, पाँच, छ और ये रहा सात। देखिए, ये ठीक आ रहा है बिल्कुल। अब हम इसमें मिलाते हुए इसे बुनेंगे। तो इसी तरह से बुनते हुए हम इसे लास्ट तक यहाँ तक जाएँगे। यानी इस बार हमें क्या करना है, इस बार हमें दो ब्लू कलर को ले लेना है। जैसे कि देखिए, पहला फंदा उतार लेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और इन फंदों को भी हम बुन लेंगे। आठ, नौ, दस, ग्यारह, साथ में इसे बुन देंगे, बारह, तेरह और इतना बुन चुके हैं। अब दो फंदा हम जो छोड़ते चले गए थे इस तरफ़ बुनने में, उसे हम दो दो फंदा करके लेते चले जाएँगे। इस चीज़ का आप ध्यान रखें। जैसे अभी हम दो फंदा लिए ब्लू कलर से, फिर हम इसे बुन कर यहाँ तक ख़त्म करेंगे, फिर यहाँ से यहाँ तक आएँगे तो चार फंदा छोड़कर बुन लेंगे हम ब्लू कलर से, और चार फंदा इस कलर से बुनेंगे, ये कलर से चार फंदा बुनेंगे और दो फंदा इससे लेंगे तो छः फंदा हो जाएगा। इस तरह से बुनकर हम इसे लाएँगे। जिस तरह से हम वापस इसे जिस तरीके से दो दो छोड़ छोड़ कर बुने थे, दो दो मिला मिला कर बुनते हुए डिजाइन को तैयार करेंगे। पहला फंदा उतार लेते हैं, दो, तीन, यानी इस लाइन को पूरा कंप्लीट कर लेते हैं ब्लू कलर से। देखिए पूरा कंप्लीट हो गया। अब पलट लेंगे। पलटने के बाद जहाँ तक हम ब्लू बुने थे उससे चार फंदा पीछे तक बुनेंगे हम। इस चीज़ को सिर्फ ध्यान में रखें, उससे चार फंदा पीछे तक हमें बुनना है। अभी है एक, दो, देखिए दो दो चार, यानी दो फंदा और बुनेंगे, एक, दो। देखिए चार फंदा ये रह गया, चार फंदा हम नहीं बुन रहे हैं ब्लू कलर से, और हम यहाँ पे कलर चेंज कर लेते हैं, ये कलर लगा लेते हैं। चार फंदा इस कलर से बुनेंगे, दो, तीन, चार और दो फंदा इससे हमें एक्स्ट्रा लेना है। जिस तरह हम छोड़ रहे थे उसी तरह हम फंदे को भी लेते चले जा रहे हैं। अब पलट लेंगे। पलटने के बाद इसमें चूँकि कलर यहाँ दिखना चाहिए, डिज़ाइन यहाँ दिख रहा है, इसलिए हम पहला फंदा यहाँ पे बुन रहे हैं। दो, तीन, चार, पाँच, छः और बाकी फंदों को भी हम बुन लेंगे। धागे को अपनी ओर करेंगे उनको और इसे भी बुन लेंगे। इसे आप पहला फंदा उतार सकते हैं इसमें। देखिए इस तरीके से ये हो गया, पलट लेंगे। पलटने के बाद हम
ये लाइन में फिर से घर
बुनेंगे। ब्लू जहाँ तक है वहाँ तक सबसे पहले हम ब्लू बुनते हैं। देखिए ब्लू कलर बुन लिए। अभी जितना भी ये कलर का जितना भी है छः छः को भी हम बुन लेंगे। हल्का सा इसे टाइट कर लेंगे। तो दो, तीन, चार, पाँच, छः, दो हम और ले लेंगे इसमें। आठ पलट लेंगे। पलटने के बाद इन फंदों को भी हम बुन लेंगे। पहला फंदा आप उतार सकते हैं क्योंकि ब्लू कलर का काफ़ी है और ये दिख रहा है। ये जो आप अलग कलर लगा रही हैं, ये कम, इसका बुनावट कम है। इसमें हम जगह जगह पर बहुत कम जगह पर डाले हुए हैं, इसलिए हम वहाँ पे उतार नहीं रहे हैं, बुन रहे हैं। देखिए इस तरह से हम इसे पूरा यहाँ तक बुन लिए। फिर से पलट लेंगे। पलटने के बाद फिर से हम सिर्फ चार फंदा छोड़ेंगे, बाकी फंदों को बुन लेंगे। यानी जहाँ तक हम बुने हुए हैं वहाँ तक का चार फंदा छोड़कर बाकी फंदों को हम बुन लेंगे। बस इस चीज़ को सिर्फ आप ध्यान में रखें तो ये डिज़ाइन आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। देखिए अभी दो तो चार, यानी दो फंदा और हम बुन सकते हैं। एक, दो। अब देखिए यहाँ पे ये चार फंदा, ये चार फंदा बिल्कुल अलग नज़र आ रहा है। इसे हम इस कलर से बुनते हैं। एक, दो, तीन, चार और दो फंदा इससे लेंगे तो छः हो गया। अब हम फिर से इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद इसे हम बुनेंगे।
देखिए पलटने के बाद इसे दो, तीन, चार, पाँच, छः बुन लिए, फंदे को नीचे की ओर कर दिए और ये फंदा हम ऊपर की ओर ले लेंगे क्योंकि अब इससे हमें बुनना है। ये इस तरीके से, ठीक है। अब ये उतार लेंगे। उतारने के बाद जितना भी फंदा इधर बच रहा है आपका, सारे फंदों को आप बुन लें और उल्टा तरफ से भी आकर दो जो हम छोड़े हुए हैं ये टोटल यहाँ तक, टोटल यहाँ तक बुने, यानी इसे भी हम टोटल ले लेंगे और दो फंदा और एक्स्ट्रा भी ले लेंगे। ये हो गया। उल्टा तरफ से पूरा उल्टा बुनते हैं। ये तो एक साइड में आपको दोनों तरफ से सीधा बुनना होगा, यानी एक साइड यानी ये जो गया हुआ है बीच का जो धारी गया है उसके एक साइड सीधा बुनने हैं दोनों तरफ से और उसके दूसरे साइड हम दोनों तरफ से उल्टा बुन रहे हैं। तो यहाँ पर बाकी इन छः फंदों को भी हमें बुन लेना है। एक, दो फंदे को टाइट कर लेंगे, तीन, चार, पाँच, छः और दो जो एक्स्ट्रा है इसे भी हम बुन लेंगे, यानी दो तो हम हर बार ले रहे हैं, फिर इस बार लास्ट आपका यहाँ पे बुनाएगा दो कलर, दो दूसरे कलर से। उल्टा तरफ से फिर एक लाइन बुनकर और हम कंप्लीट कर लेते हैं। ये हो गया। पहला फंदा उतार लेंगे, दूसरे फंदे से बुनना शुरू करेंगे। जब ये फूल अब लगभग कंप्लीट हो चला है, इसके बाद तुरंत दूसरा फूल स्टार्ट हो जाता है यहाँ पे। तो जैसा कि हम बोले हैं, चार छोड़कर, एक, दो, तीन, चार, चार छोड़कर इस कलर से चार बुनेंगे हम। एक, दो, तीन, चार और दो और ले लेंगे हम, एक, दो। अब देखिए अब क्या करना है, अब ये देखिए आपका डिज़ाइन पूरा कंप्लीट हो जाएगा। इसे हमें नहीं बुनना है अभी इस वक्त। तो हम क्या करेंगे, ये बुन लेते हैं, इसके बाद इसे पूरा बुन लेंगे, फिर यहाँ से यहाँ तक आकर बुन लेंगे, तब हम फिर अगला फूल शुरू करेंगे। ये एक फूल लगभग आपका कंप्लीट हो गया, आप समझ ही गई होंगी। ये एक फूल कंप्लीट लगभग हो चुका है। देखिए इस तरीके से तीन, चार, पाँच, छः फंदे को नीचे की ओर कर लेंगे और ये फंदा ऊपर करेंगे और इसे बुन लेंगे। तो हमें क्या करना है, इस लाइन को देखिए, इस लाइन को पूरा बुनकर यहाँ तक ले आते हैं, फिर उल्टा तरफ से पूरा बुनकर यहाँ तक ले आएंगे। इसके बाद हम दूसरा फूल शुरू करेंगे। देखिए यहाँ उल्टा तरफ से हम इसे पूरा उल्टा बुन लिए। यहाँ पे आप थोड़ा सा और समझ लें, ये लास्ट जो एक फंदा है इसे भी हम बुन लेंगे। बुन लिए, अब इसे पलट लेंगे। देखिए पलटने के बाद अब एक लाइन हम पूरा उल्टा बुनकर कंप्लीट करते हैं। फिर हम दूसरा फूल, यानी ये एक फूल बना और दो फूल इस तरह से हमें बनाना है, तो दूसरा और तीसरा बनाकर हम यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। तो हम किस तरह से दूसरा उठाएंगे फिर से फूल, ये देखिए, ये सबसे पहले इसे हम पूरा इस लाइन को बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं।
वहाँ पे पीछे पीछे वहाँ पे पीछे वहाँ पे उधर जा। एक सेकंड मैं टॉप राइट कर
देखिए ये इस लाइन में यहाँ तक कंप्लीट हुआ। अब पलट लेंगे। पलटने के बाद बुनेंगे सात फंदा छोड़कर बाकी फंदों को हम बुन लेंगे।
हाँ स्मोक के अंदर हो गया।
सात फंदा छोड़ना है, तीन छः एक सात, तीन फंदा और बुनाएगा, एक दो तीन। अब देखिए यहाँ पे सात फंदा छूट गया हमारा। तो फिर से हम क्या करेंगे, दूसरा फूल हमें शुरू करना है, तो छः फंदा हम बुन लेंगे दूसरे कलर से, दो तीन चार पाँच छः। अब ये फंदा हमारा इसी तरह रहेगा। बाद में जैसे इसमें किस तरह से हुआ, एक फंदा बीच में मात्र बुनाया, उसी तरह इसमें भी बुनाएगा। अब ये हम फिर से यहाँ पे बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, फंदे को नीचे की ओर कर लेंगे और फिर यहाँ पे इसे हम बुनते हुए पूरा इस लाइन को कंप्लीट कर लेंगे। पहला फंदा आप उतार सकते हैं यहाँ पे। देखिए बुन कर हम इसे कंप्लीट कर लेंगे। हमारा यहाँ पे समझाने का, कहने का अर्थ ये है कि देखिए इस तरह से हम इसे कंप्लीट किए। तो अब जिस तरीके से हम ये फूल बनाए, ये एक फूल बन गया आपका यहाँ पे। यहाँ पे जो ये ये एक बना, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तो ये एक बन गया। अब यहाँ दो बनेगा, तीन बनेगा, चार, पाँच, छः, उसी तरह से बनता चला जाएगा। और फिर जब हम यहाँ पे आएंगे बीच वाला ये धारी पर, तो फिर से आपका सिलाई पलट जाएगा। यानी कि अभी हम उल्टा उल्टा बुन रहे हैं तो उस वक्त आपका सीधा सीधा बुनने लगिएगा आप। तो इस तरह से बनाते हुए हम तीन फूल और इसमें तैयार कर लेते हैं। इस तरह से देखिए हम यहाँ पे इसे एक लाइन ये बनाए, दूसरा लाइन बनाए और फिर ये तीसरा बना लिए। तो तीन बनाकर कंप्लीट कर लिए। अब हमें क्या करना है, ये चीज़ जो बना हुआ है इसे फिर से हमें यहाँ पे बनाकर कंप्लीट करना है। जितना लाइन में ये कंप्लीट है उतना लाइन में ही हमें यहाँ पे ये बनाकर कंप्लीट कर लेना है। तो चलिए इसे हम कंप्लीट कर लेते हैं। अब देखिए इसे हम इतना दूर तक कंप्लीट कर लिए। जितना हम इस तरफ बुने हुए थे उतना ही हम इस तरफ भी बुनकर कंप्लीट कर लिए हैं। अब इसका जो ये आउटलाइन है, यानी आउटलाइन यानी कि जो पैर के पास में आएगा ये चीज़, वो चीज़ हम बनाएंगे। वो चीज़ हम क्रोशिया की मदद से बनाएंगे। देखिए यहाँ पे हमें किस तरह से बनाना है। देखिए हम यहाँ पे क्रोशिया की मदद से हम बना रहे हैं यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे हमें क्या किए हुए हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक बना चुके हैं। यहाँ से यहाँ तक इस तरह से बना चुके हैं। देखिए कुछ इस तरह का देखने में लगेगा। इसे आप यहाँ पे आप कोई भी डिज़ाइन डाल सकते हैं जो आपको इच्छा करता हो। हम सिर्फ फंदे यहाँ लेंगे। फंदे लेने के बाद एक बार इस तरह से हम डबल क्रोशिया बना लेंगे। बना लिए। अब हम अगला पे ले जाकर इसे बंद कर देंगे इस तरीके से। फिर एक चेन ले लेंगे, फिर हम एक डबल क्रोशिया यहाँ पे बनाएंगे। बस हमें एक ही बनाना है, दो या तीन नहीं बनाना है, बस एक ही बनाना है। और अगला, अगला यहाँ पे ले जाके हम इसे बंद कर देंगे। फिर एक बना लेंगे। देखिए इस तरह से हमारा ये बनकर यहाँ पे कंप्लीट होगा। तो इस तरह से पूरा हम इसे कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट करेंगे। अगर आप यहाँ क्रोशिया का हेल्प नहीं लेना चाहती हैं, सिलाई के द्वारा ही बनाना चाहती हैं, तो इस साइड में अपना आप बॉर्डर कुछ भी डाल दें, हल्का फुल्का बॉर्डर के रूप में। बुनते समय ही वो बॉर्डर आपको डालना होगा। और अगर आप क्रोशिया चलाना जानती हैं तो ये क्रोशिया से बना दें। क्रोशिया से काफ़ी अच्छा लगता है देखने पे।
देखिए अब जब हम इस तरफ पहुँचे हैं तो यहाँ पे हम इस तरीके से डालेंगे, फिर से एक ले लेंगे, एक डबल क्रोशिया यहाँ पे करेंगे और अब इसे हम अगला यहाँ पे डालेंगे, फिर एक चेन लेंगे। तो इस तरह से करते हुए हम पूरा इस लाइन को यहाँ से लेकर यहाँ तक कंप्लीट कर लेते हैं, फिर हम इस पे सिलाई करेंगे। तो इस तरह से देखिए हम यहाँ पे इसे पूरे गोलाई में बनाकर कंप्लीट कर लिए। अब हमें इसे सिलना है तो हम सिलेंगे किस तरह, इसे हम इस तरीके से रख लेंगे सबसे पहले और यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ तक सिलेंगे। इसी धागे को हम काट लिए हैं, यहाँ पे तोड़ लिए इस धागे को, इसे हम बाद में कट कर लेंगे। जितना भी इधर एक्स्ट्रा निकला हुआ है ऊन, उसे हम बाद में यहाँ पे कट कर लेंगे। सिलने में हम सिंपल तरीके से सिल लेंगे या आप जिस तरीके से सिलना चाहती हैं। तो इस तरह से हम सिलाई करते हुए यहाँ से सिलते हुए यहाँ से लेकर यहाँ से इसे मिलाते हुए सिलेंगे। देखिए इस तरह से इसे, ये जो इसका है ये चीज़, ये चीज़ और ये चीज़, ये दोनों को मिलाएंगे, फिर यहाँ, यहाँ पे मिलाएंगे, फिर इस तरीके से मिलाते हुए कोना पे यहाँ पे ला के सिलाई हम ख़त्म करेंगे, जो ये बीच का फूल आया इस पे। तो चलिए हम इसे सिलकर पहले कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए पूरा कंप्लीट होने के बाद कुछ इस तरह का लगेगा, जो कि देखिए यहाँ पे जब आप पहनेंगी इसे तो ये आगे तरफ आएगा, उंगलियों के पास में, उंगलियों के पास में ये आएगा। ये पहनने के बाद आपको पता चलेगा कितना इस फिट बैठा है पैरों पे। और ये देखिए यहाँ पे अगर आप इसे चाहती हैं कि छोटा कुछ करे तो आप इसमें जो यहाँ पे हम ये डाले हुए हैं, हम्म, यहाँ पे जो क्रोशिया की मदद से डाले हुए हैं, वो हम जितना यहाँ डाले हुए हैं उसमें आप जैसे कि यहाँ एक और दो, दो मिलाकर एक कर लें, यानी कि इस पर आप थोड़ा सा टाइट करते हुए बनाएं तो ये आपको अगर ढीला लग रहा हो तो, तो इस तरह से ये बनकर तैयार होगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.